तो फ्रेंड्स, सामने जो आपको नज़र आ रही है portulaca और moss rose की cutting. और portulaca या moss rose की जो cutting है वो आपको कहीं पे भी बहुत ही आसानी से जो है वो देखने को मिल जाती है। तो इस प्लांट को आप अपने घर में बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री में ग्रो कर सकते हैं। और ये गर्मियों का बहुत ही हार्डी प्लांट है, गर्मियों में ये भर भर के जो है वो फ्लावरिंग करता है। तो आज मैं आपको इसकी cutting जो है वो ग्रो करना सिखाने वाला हूँ। पूरा अपडेट विद रिजल्ट, पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप आज आपके साथ मैं शेयर करूंगा। तो वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मैंने moss rose की जो cutting है वो ले ली है और cutting का जो लेंथ है वो आप लगभग लगभग चार से छः इंच रख सकते हैं। छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी cutting जो है वो बहुत आसानी से इसकी ग्रो हो जाती है। इवन that इसका एक पत्ता भी जो है वो ग्रो हो जाता है और पोट लेयरिंग से भी इसको उगाया जा सकता है। तो आज हम cutting से इसको ग्रो करने की बात करते हैं। तो सबसे पहले हमें cutting को जो है वो तैयार करना है। cutting को तैयार करने के लिए हमें क्या करना है कि नीचे के जितने भी पत्ते हैं वो सारे के सारे हमें जो है वो रिमूव कर देने हैं। और देखिए cutting का आप साइज देख लीजिए, cutting बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, हालांकि आप चाहें तो बड़ी cutting जो है वो भी ले सकते हैं और cutting को तैयार कर लीजिए। अब हम बात करते हैं मिट्टी की। देखिए portulaca या moss rose को किसी भी तरह की सॉइल के अंदर जो है वो उगाया जा सकता है। इसे किसी भी खास तरह की न्यूट्रिशन सॉइल की जो ज़रूरत है वो बिल्कुल भी नहीं होती है। अगर आप चाहें तो इसको गार्डन सॉइल में भी उगा सकते हैं। उसके अलावा आप गार्डन सॉइल में सैंड और वर्मो कंपोस्ट की जो थोड़ी-थोड़ी मात्रा है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं एक अच्छी ग्रोथ के लिए। तो आप देख लीजिए कि एक से दो नोड एरिया जहां से मैंने पत्ते तोड़े हैं उन्हें नोड एरिया हम कहते हैं, सॉइल के अंदर हम लगा देंगे। और हमेशा याद रखें कि एक से ज़्यादा cutting आपको ग्रो करनी है, क्योंकि हर बार ऐसा नहीं होता कि सभी cutting जो है वो ग्रो हो जाए, किसी वजह से कुछ cutting ख़राब हो जाती है। तो एक गमले में चार से पाँच cutting आप उगा लीजिए और जैसे आपको लगे कि भैया ग्रोथ कर रही है, रूटिंग हो रही है, वो मैं आपको बताऊंगा कि कितने दिनों में रूटिंग हो जाएगी, कितने दिनों में फ्लावरिंग कर जाएंगी, कितने दिनों में अच्छी ग्रोथ जो है वो उसके अंदर हो जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं कि एक गमले में मैंने कहा चार से पाँच cutting मैं लगा रहा हूँ और मेरे पास जो है वो वाइट और जो इसका यूजुअल कलर होता है रानी वाला, वो वाला पिंक कलर है। तो ये पांच cutting जो है वो मैंने एक गमले के अंदर लगा दी है और आप जितने चाहें गमले तैयार कर सकते हैं। इसको आप फरवरी से लेकर और सितंबर तक कभी भी उगा सकते हैं। विंटर इसका डॉर्मेंसी टाइम जो है वो होता है। तो आप देख सकते हैं कि लगभग तीन गमलों के अंदर जो है वो मैंने अपनी cutting को लगा दिया है। ज़्यादा cutting इसीलिए लगाता हूँ कि कई बार जैसा मैंने आपको बताया सभी सक्सेस नहीं होती हैं, उसके पीछे ये वजह होती है। तो जो आप इंतज़ार कर रहे हैं, जिस फल की आप अपेक्षा कर रहे हैं, अगर एक ही कटिंग लगाई नहीं होगा तो फिर आपका जो टाइम है वो वेस्ट होगा। तो मैं नहीं चाहता कि आपका टाइम वेस्ट हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा कटिंग आप लगा दीजिए और सक्सेस होंगी सभी तो अच्छी बात है। उसके अलावा यहाँ पर मेरे पास कुछ वेस्ट बोतल है, उनके अंदर भी मैं जो कटिंग है वो लगा रहा हूँ, क्योंकि portulaca हैंगिंग बास्केट में भी काफ़ी सुंदर जो है वो दिखाई देता है और फ्लावर जो है इसके गर्मियों में बहुत अच्छा ब्लूम करता है, काफ़ी हार्डी प्लांट है। तो ये आप देखिए कि मैंने जो है वो ग्रो कर दिया है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तो आपको मैं बता देता हूँ कि portulaca जो है वो सेवन टू टेन डेज़ के अंदर जो है वो रूटिंग करना शुरू कर देता है और उसके अंदर एक अच्छी ग्रोथ भी जो है वो शुरू हो जाती है सिर्फ सेवन टू टेन डेज़ के अंदर। तो मैं आपको ये देखिए न्यू न्यू लीफ जो है आपको नज़र आ जाएंगी, तो इसी से आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो कटिंग है वो सक्सेसफुली ग्रो हो रही है और उसके अंदर लगातार आपको एक नई ग्रोथ जो है वो देखने को ज़रूर मिलेगी। तो मैं आपको दिखाऊंगा ज़रूर इसके अंदर कितनी रूटिंग जो है वो हुई है। शुरुआत में बहुत ज़्यादा हेल्दी रूटिंग नहीं होती है, लेकिन सेवन टू टेन डेज़ में या मैं कहूँ मैक्सिमम ट्वेल्व डेज़ के अंदर इसके अंदर जो रूटिंग है वो शुरू ज़रूर हो जाती है। तो आपको मैं निकाल कर दिखा देता हूँ, ये देखिए, तो आपको रूटिंग इसके ऊपर जो है वो क्लियरली नज़र आ रही होगी। ये देखिए छोटे-छोटे जो रूट हैं इसके अंदर डेवलप होने शुरू हो जाते हैं। तो वापस इस कटिंग को जो है वो हम लगा देते हैं और देखिए कटिंग की ग्रोथ से आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो कटिंग है वो ग्रो हो गई है। और देखिए सभी के अंदर आपको रूटिंग जो है वो बिल्कुल साफ-साफ नज़र आ रही होगी। तो इससे पता चलता है कि जो कटिंग है वो सक्सेस हो चुकी है। तो अब ये ग्रोथ करना शुरू कर देते हैं। देखिए स्टार्टिंग के सेवन टू टेन डेज में आपको बहुत अच्छी ग्रोथ नज़र नहीं आएगी, लेकिन रूट डेवलप हो जाती है। जबकि दूसरे प्लांटों में क्या होता है, ग्रोथ पहले शुरू हो जाती है और रूट डेवलपमेंट जो है वो बाद में होता है। अब यहाँ पर आप देख लीजिए, इसको भी लगभग लगभग टेन डेज के आसपास हुआ है और छोटी छोटी कटिंग जो है हमने लगाई थी, ग्रोथ भी अच्छा करने लग गया है। फिफ्टीन डेज हो गए, टेन टू फिफ्टीन डेज में ग्रोथ भी इसने अच्छी कर ली और रूटिंग सब में हो चुकी है। ये इंडिकेशन है कि जब हेल्थी ग्रोथ शुरू हो जाए तो रूटिंग उसके अंदर जो है वो डेवलप हो चुकी है। मतलब ऑन एंड एवरेज अगर मैं कहूँ कि पूरा कुल मिला के तो फिफ्टीन डेज में आपकी portulaca की जो कटिंग है वो पूरी तरह से तैयार हो जाती है। और देखिए portulaca या moss rose एक ऐसा पौधा है जो फ्लावरिंग भी बहुत जल्दी करने लगता है दूसरे प्लांट के कंपैरिजन में, अगर आप इसको कटिंग से ग्रो करते हैं तो। वैसे ये सीड से भी ग्रो हो जाता है, काफ़ी मेथड है, फिलहाल हम कटिंग की ही बात कर रहे हैं। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट के साथ, वीडियो में बने रहिए हमारे साथ। और फ्रेंड्स welcome करता हूं आपका डेढ़ महीने के बाद।
करीबन portulaca डेढ़ से दो महीने, मैक्सिमम दो महीने के अंदर जो है वो फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। और अगर मैं ग्रोथ की बात करूं तो आपको इसकी ग्रोथ मैं दिखाता हूं। ये देखिए, यहाँ से मैंने तीन से चार कटिंग जो है मैंने जैसा आपको बताया था कि कितनी हेल्दी ग्रोथ जो है आपको इसके अंदर नज़र आ रही होगी। और फ्लावर तो आपको नज़र है, डेढ़ महीने के अंदर फ्लावरिंग कर दिया, ग्रोथ, और ग्रोथ लगातार बढ़ती जाएगी, ग्रोथ में कोई कमी जो है वो आने वाली नहीं है। बोतल वाला अपडेट भी मैं आपको दिखाऊंगा, उसमें अंदर मोटी मोटी स्टेम आई है और काफ़ी अच्छा जो ग्रोथ है वो हमें देखने को मिल रहा है। फ्लावरिंग शुरू हो गई है, डेढ़ महीने में फ्लावरिंग जो है आपकी शुरू हो जाती है। और अच्छा खाद अगर आप इसके अंदर डालते हैं तो फ्लावरिंग जो है वो भर भर के करता है। कोई भी गोबर की खाद आप इसमें डाल सकते हैं या फिर सरसों की खली का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। ये देखिए बॉटल वाली कटिंग की मैं बात कर रहा था ना, ये देखिए इसकी ग्रोथ आपको मैं दिखाता हूँ कि कितनी अच्छी बॉटल में जो है आप ग्रोथ आपको नज़र आएगी। ये देखिए फ्लावरिंग तो आपको नज़र आ रही है, अभी बस शुरुआत है, बडिंग बहुत सारी है। ये देखिए बॉटल की ग्रोथ में की मैं बात कर रहा था, देखिए कितना मोटा स्टेम निकला, छोटी सी कटिंग लगाई थी, डेढ़ महीने में कितनी अच्छी ग्रो कर गया। और अभी आपको सबको पता है कि गर्मी बहुत ज़्यादा, उसके बावजूद भी ये पूरा फुल सनलाइट में होती है और इसके डाई होने के कोई चांसेस नहीं होते, बस विंटर डॉर्मेंसी में जो वो चला जाता। तो हमने जो कटिंग उगाई थी वो बहुत अच्छी तरीके से जो है वो उग गई है। सिंपल सॉइल का इस्तेमाल कीजिए तो कटिंग जो है आपकी बहुत अच्छी उगेगी, अच्छी फ्लावरिंग करेगा और आप हैंगिंग बास्केट में भी इसको जो है वो इस्तेमाल कर पाएंगे। तो देखिए वाइट फ्लावर जो है वो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। portulaca में आजकल हाइब्रिड आता है तो हर कलर जो है आपको देखने को मिलेगा। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. We will meet in next video.